एक समानी का जिक्र है यहां से बहुत दूर एक सफेद बहुत बड़ा और बहुत खुपसूरत महल हुआ करता था जहां स्नोव वाइड और शहजादा एंथनी रहा करते थे वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे हर सुभह वो गार्डन में एक वाउक करा करते थे दुपहर में वो अपने गोडे चलाते शाम में वो दोनों अपने महल में मिलकर डांस करते सुनवाईट तुम बहुत खुपषूरत हो तुम मेरे खुअबों में रोज आती हो जब तक तुम मेरे साथ हो मैं एक सितारे की तरह चमकती रहती हूँ वो दोनों आपस में बहुत मज़े करती थे क्योंकि अब उनको परिशान करने वाली हैला बंद हो चुकी थी वो भी एक गने काले जंगल में लेकिन उस काले गने जंगल में उस चुणैल हैला ने अपने लिए खुद ही एक महल बना लिया उसका सुस्नोकर डंकोफ उसके लिए सूप लाया और अब हैला के पास एक नया जादू था ताके वो स्नोवाइट और उसके शोहर पर नजर रख सके अँँग्ये उस स्नोवाइट से नफरत है वो बहुत खुबसूरत है मैं तुमारे उस खुबसूरत शेहजादे को तबहा कर दूँगी और फिर तुमारी खुबसूरती किसी काम की नहीं रहेगी तुम तो दुनिया की सबसे खुबसूरत हो अरे यहां तक के मुझसे भी खुबसूरत हो निकल जाओ यहां से डंक ओफ, मैं तुम्हारी बत्सूरच शकल नहीं देखना चाहती हूँ पत्थर दिल चुडैल अपनी बॉल में से देख रही थी के शहजादा कहां जा रहा है हेला ने अपनी आखें बंद करी और एक प्लैन बनाना शुरू किया और फिर अपने जादूई शीशे के बारे में सोचा जो के अभी भी नदी के अंदर फसा हुआ था काले शीशे, काले शीशे, निकलो वहां से और शहजादे को जाके पकड़ लो और उसे हमेशा के लिए गायब कर दो काला जादूई शीशा समंदर से बहार आ गया और वो एक बड़े सिपेड के पास आ गया और गायब हो गया ताके शहजादा आए और उसे वो ना दिखे दूसरी तरफ शहजादी स्नोवाइट के दोस्त साथ बोने अपने काम की तरफ जा रहे थे हर सुभा स्नोवाइट उनको अलविदा कहती एक किस के साथ अल्ला आफिस मेरे साथ दोस्तों शहजादे ने उन साथो बोनों को अपने काम की तरफ लगा कर रखा हुआ था यह दखो यह दखो यह क्या है कुछ की यम्ति है अरे तुम्हारी वज़ा से यहां मिट्टी उड़ गई रुको रुको यहां और भी है सब मिलके खुदाई करो बोने यह नहीं जानते थे कि उन्होंने एक बहुत ही एहम और एक बहुत ही खास मिट्टी ढूंड ली है उन्होंने अपने पाउचिस में थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाली और महल की दरफ चल पड़े दूसरी तरफ शहजादा एंथनी अपने गोड़े के साथ सफर पर निकला हुआ था वो अपनी वाइब स्नूव वाइट के लिए थोड़े गुलाब के फूल उठा रहा था और उसने एक बड़े से पेड़ की नीचे एक बहुत बड़ा गुलाब का फूल देखा और वो उसकी तरफ जाकर रोग गया चलो चलो तेश चलो या अरे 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 को उरको लेकिन शहसादी को जादूई शीशा दिखाई नहीं दिया जैसे ही वो फूल के पास गया उसका हाथ गायब हो गया लेकिन शहसादा फिर भी आगे जाता गया उस जादूई शीशे में जब तक वो पूरी तरहां से गायब नहीं हो गया उसका गोड़ा बहुत हैरान हो गया और वो जल्दी से महल की तरफ भागने लगा उस जादूई शीशे के अंदर एक जादूई जंगल था शहजादा लेटा हुआ था और हैला का प्लैन कामियाब हुआ खुबसूरत शहजादे मैं तुमारे दिल को ये काम देती हूँ कि तुम इस घास पे सोते रहो और मैं चाहती हूँ कि स्नोव वाइट के साथ गुजारीवी सारी यादे तुम भूल जाओ और तुम मेरे हो जाओ सिर्फ मेरा ही कहा माना करो फिर शहजादा एंथनी उठा और उसकी आँखे लाल हो गई उसके दिमाग ने स्नोव वाइट को बोला दिया था और अब वो उस पत्थर दिल चुड़ेल हैला का नौकर बन चुका था मैं तामेल करूँगा शहजादी दूसरी तरफ शहजादे का घोड़ा महल जा पहुचा जब स्नोव वाइट ने देखा के शहजादे के बगएर घोड़ा आ रहा है तो उसने परिशान होके घोड़े से पूचा क्या हुआ क्या शहजादे को कुछ हुआ है अरे नहीं स्नोव वाइट के पास एक आइडिया आया वो महल के उस स्टोर रूम में गई जहां पे हैला का जादूई शीशा पड़ा हुआ था वो शीशा हमेशा सच बोलता था तो उसे लगा कि वो उस शीशे से मदद ले सकती है सातो बो ने आखिरकार महल आ पहुचे और वो नहीं जानते थे के शहजादे के साथ क्या हुआ है लेकिन जैसे ही उड़ों ने स्नोव वाइट को भागते हुए देखा वो उसका पीछा करने लगे सातो बो ने स्नोव वाइट के पीछे पीछे भाग रहे थे स्नोव वाइट शीषे के सामने खड़ी होकर बोली सोने के शीषे शीषे जादूई शीषे ने जवाब नहीं दिया स्नोव वाइट ने दुबारा पूछा शीषे शीषे प्यारे शीषे जवाब दो मुझे आखिरकार शीषे ने जवाब दिया तुम्हारे शेजादे को हेला ने अपने कब्जे में कर लिया है। हेला, मुझे पता था, मुझे पता था वो इस सब के पीछे है। उसके बाद शीशे के अंदर से वो बंदा गायब हो गया। और अचानक चुडैल हेला शीशे के अंदर आ गई। जब सातो बोनों ने हेला को देखा, उन्होंने डर कर अपनी आँखें बंद कर ली। अगर तुम अपने शेजादे को ढूंडना चाहती हो, तो इस शीशे के अंदर आ जाओ। स्नोव वाइट शेहजादे से प्यार करती थी, इसलिए वो बिना कुछ सोचे समझे अंदर चली गई। हेला ने उससे जादूई जंगल में खीच लिया था। रुको सुनव वाइट, रुक्याओ। साथो बोनों को समर्ज नहीं आया कि क्या करना है, लेकिन वो स्नोव वाइट के बहुत अच्छे दोस्त थे, इसलिए वो सारे एक एक करकर अंदर आ गए। जब स्नोव वाइट और साथो बोने अंधेरे में जा रहे थे, उन लोगों के पास कुछ फायर फ्लाइज आ पहुची। और ये एक बहुत अच्छी बात थी, क्योंके वो बस एक नदी के पास जाकर गिर नहीं वाले थे। स्नोव वाइट और साथो बोने पानी के अंदर पत्थरों पर चल कर जाने लगे। लेकिन अचानक पानी के अंदर से एक बहुत बड़ा ओक्टूपस बहार आया और उन पर हमला करने लगा। उस ऑक्टूपस ने साथो बोनों को एक एक करकर पकड़ना शुरू किया और उनको जोर जोर से हिलाने लगा। स्नोवाइट, स्नोवाइट, मदद करो, मदद करो। और जैसे ही वो अक्टूपस स्नोवाइट को पकड़ने ही वाला था, तो अचानक बहुत सारी फायर फ्लाइज उसके पास आ गई। शुक्रिया फायर फ्लाइज, शुक्रिया। चमको और मेरे दूस्तों को बचा लो। फायर फ्लाइज की रोश्नी और भी ज्यादा तेज हो गई जब वो स्नोवाइट के पास आ गई। फायर फ्लाइज, ऑक्टूपस की आखों के करीब जा पहुची। और चमको और उस ऑक्टूपस की आखों में लाइट बहुत लग रही थी। इसलिए उसने उन बोनों को छोड़ दिया, और वो वापिस पानी के अंदर सोने चला गया। शुक्रिया सनोवाइट, तुमने हमारी चान बचाई। ओ, हमें और दिहान से रहना पड़ेगा। वो देखो, मेरे खयाल में वो हैला का महल है। हाँ, वो ही महल। महल के अंदर चुड़ैल हैला ने अपना प्लैन बनाना शुरू किया। सिर्फ उसे एक रसी चाहिए थी। सुस्त डंकव ने उस रसी को अपने आप में ही बान दिया। सिर्फ एक बार चुने से वो रसी डंकव में से निकल गई। फिर हैला ने शहजादे एंथनी को बोला कि वो स्नोव वाइट को पकड़ कर लाए। स्नोव वाइट और साथों बोने आखिरकार उस महल की तरफ आ पहुँचे। शहजादा एंथनी वही पर खड़ा था अपने हातों और पैरों में रसी बान। स्नोव वाइट जल्दी से शहजादे की करीब जा पहुँची ताकि वो रसीयों को खोल सकी। लेकिन ये हैला की चाल थी। जैसे ही उसने उस रसी को चुआ, वो रसी स्नोव वाइट के हाथ में आ पहुँची। मैंने इसे पकड़ लिया मेरी शहजादी। ओ, तुम बहुत बुरी हो हैला, तुमने शहजादे पे भी अपना जादू किया वा है। हैला स्नोव वाइट की करीब आ रही थी, ताकि वो उसे अपने जादू से तबाह कर सके। बोने बहुत हैरान थे। सुस्त बोना हैला की दरव जल्दी से भागा, लेकिन वो गिर गया, और उसके छोटे से पाउच में से जो मिट्टी थी, वो स्नोव वाइट के हाथ पर जाकर लगी, और उसके हाथ में से रसिया खूल गई। मैं आजाद हो गई। अरे रखो, वो जो मिट्टी हमने ढूंडी थी, वो जादू को तोड़ती है। क्या? हाँ, हाँ जब स्नोव वाइट ने ये सब कुछ समझा, तो उससे याद आया कि उसका नेकलिस भी उसी मिट्टी से बना हुआ है। तो उसने अपने नेकलिस से कुछ मिट्टी शहजादे की तरफ भेगी, और फिर शहजादा बिलकुल ठीक हो गया था। रसी, डंक ओफ मुझे रसी दो। लेकिन शहजादा एंथिनी बहुत तेस था। उसने वो रसी उठाई और डंक ओफ को उस रसी से बान दिया। फिर सातो बोनो ने अपने पाउच में से मिट्टी निकाली और हैला के उपर फेकना शुरू की। और उस मिट्टी ने हैला का जादू भी खतम कर दिया। और उसे एक पत्थर में तबदील कर दिया। फिर वो मिट्टी हावा में उड़ गई और पूरे जंगल में फैल गई। और वो जंगल अब जादू जंगल नहीं रहा। बलके एक बहुत ही खुबसूरत जंगल बन गया था। जिसमें पत्ते, फूल और घास थी। हैला पत्थर में बदल चुकी थी और उसकी जादू भी अब खतम हो चुके थे। और इस बार भी दोस्ती और प्यार की जीत हुई। स्नो वाइट, शहजादा और साथ बोने अपने महल वापस आ गए। और सब कुछ पहले जैसा हो चुका था। I have found happiness in this forest My little friends protect me here Their tiny hearts are now full of hope स्नो वाइट और जादू शीशा एक जमाने का जिक्र है एक खुबसूरत नीले आस्मान के नीचे एक बहुत बड़ा महल हुआ करता था। वहां एक खुबसूरत से महल में शहजादा एंथिनी और स्नो वाइट खोशी से रहते थे। लेकिन ज्यादा दूर नहीं पत्थर दिल शहसादी हैला पहाणों के पीछे अंधेरी गुफ़ा में रहती थी। स्नो वाइट को मारने की नाकाम कोशिश करने पर उसे और उसके नौकर को महल से भगा दिया गया था। और अब हैला की पास एक नया प्लेन था। डंक ओफ इस बार मुझे कोई नहीं रोक सकता। मैं स्नो वाइट को खतम करके ही रहूंगी। हाँ, तुम कर लोगी मेरी शहजादी। डंक ओफ डंक ओफ बताओ कौन है सबसे ज्यादा खुबसूरत। आप और कौन हो सकता है लेकिन वो एक शहज। चुप हो जाओ डंक ओफ, मैं हूँ सबसे ज्यादा खुबसूरत इस पूरीक दुनिया में। मुझे अब एक शीशा बनाना होगा जिससे मैं जादूई जंगल ढूंड सकूँ। हैला का जादूई शीशा महल के स्टोर रूम में बन था। तो हैला ने प्लैन बनाया कि वो एक नया जादूई शीशा बनाएगी। ऐसा करने के लिए उसे सारे मैजिकल पार्ट चाहिए थे। सबसे पहले उसने कुछ जिमजाइम के पत्ते, फिर जादूई गुलाब और तैरते हुए पत्थरों को भी। उसकी जादूई किताब ये कहती थी कि इन सब को 20 मिनित तक गरम पाने में उबाला जाए। आखिरकार हैला के ताकेत वर जादू से एक नया शीशा बहार आया। काले शीशे काले शीशे जागो और मुझे जादूई जंगल दिखाओ जिससे मैं स्नोव वाइट को तबहाओ बरबात कर सकूँ। ये देखकर बहुत हैरान हो गया। एक नया जादूई शीशा उसके सामने उड़ रहा था जिसके चारों तरफ काले पत्थर थे और परपल रंगे पर भी लगे हुए थे। शीशे के अंदर साथो बोनों का जंगल दिखाओ लेकिन वो और डरावना और अंधेरे से बहर गया। हेला शीशे के अंदर गई। काले शीशे काले शीशे मेरा हुकम मानो और उन बोनों को रास्ते में पकड़ लो। दूसरी दरफ साथो बोनी जिन्होंने पूरे दिन काम किया वो बाहर निकले एक एक कर गई। पहला श, फिर शाई, एंग्री, सिली, क्यूरियस, जॉली और लेजी। ओ, ये बहुत देर का काम था। चलो घर चलते हैं, नहीं तो मैं यहीं सो जाऊंगा। नहीं, उठो, हमें आराम नहीं करना, हमेशा होने से पहले घर पहुचना है। साथ बोनी अपने घर की तरफ निकल पड़े। सुस्त बोना सबसे पीछे चल रहा था। उसने देखा कि एक कववा उर्दा हुआ जा रहा था। और उसके मूँ में एक लाल रंगा पत्थर था। सुस्त बोने का ध्यान भटक गया था। और वो पेड़ पर चड़ने लगा। ताकि वो पत्थर ले ले जो उस कववे के मूँ में था। उपर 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 जैसे ही वो कववे को छूने ही वाला था। पेड़ अपने आप गिरने लगा। कववा उड़कर वहां से चला गया। पेड़ की लकड़ियों ने सुस्त बोने को चारों तरफ से घेल लिया। वो अब कही नहीं जा सकता था। और उन लकड़ियों ने उसका ग्रीन हेड भी निकाल लिया। बाकी बोनों को ये महसूस ही नहीं हुआ कि सुस्त बोना गायब है। और वो चलते रहे। और अब क्यूरियस बोना सबसे पीछे था। और फिर उसे एक बहुत ही मीठी खुश्बू आई। उसने अपनी आखें बंद करी और उस तरफ जाने लगा जहां से खुश्बू आ रही थी। जादूई जंगल ने उस बोनी को एक पेड़ की लकड़ी से तक्रा दिया। और उसका सेर पेड़ से तक्रा गया। और फिर जंगल की जादूई गंद ने उसे ढख लिया और उसे ले गई। सिर्फ उसकी टूपी वहां रह गई। बाकी बोनी आखिर कार जंगल में अपने छोटे से घर में आ पहुँचे। दूसरी तरफ महल में। स्नोवाइड ने महल में से कुछ लजीज खाना अपने दोस्तों के लिए उठा लिया। सुईट हाट, मैं जंगल में जा रही हूँ। अपने साथ दोस्तों से मिलने। तुम्हें समल के रहना होगा, वो शेयतान यहीं कहीं है। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। स्नोवाइड ने जंगल में अपना लंबा सफर शुरू किया। एक खुबसूरत तोता आया और स्नोवाइड के कंदे पर बैठ गया। वो उसको कुछ समझाना चाह रहा था। तोता उसके कंदे से उठा ताके स्नोवाइड उसका पीछा करे। अब मैं समझी, तुम चाहती हो कि मैं तुमारा पीछा करूँ। मैं आ रही हूँ। जैसे ही स्नोवाइड ने उसका पीछा किया, उसने एक ग्रीन हैट देखा। ये, ये तो सुस्त बोने का हैट है। यकीनन कुछ बहुत बुरा हुआ है। स्नोवाइड अभी भी उस तोते का पीछा कर रही थी। और फिर उसने एक येलो हैट देखी जो जनीन पर पड़ी हुई थी। ये, ये तो क्यूरियस बोने का हैट है। स्नोवाइड और तोता जल्दी से साथ बोनो के घर जा पहुँचे। बोनो को ये यकीन था कि स्नोवाइड जरूर आएगी। अरे, स्नोवाइड, हमें तुम्हें देख के बहुत खुशी हुई। हम क्यूरियस और सिली को नहीं डूढ पा रहें। क्या तुम हमारी मदद करोगी। हमें उन्हें धूढ ना होगा। मुझे लगता है कि उस चुडैल ने उन्हें पकड़ लिया है। हमें उन्हें धूढ ना होगा। शायला और मैं घर में रुकते हैं। जब तक तुम लोग आ जाओ स्नोव वाइट, एस, जॉली और एंग्री उन दोनों को ढूरने के लिए निकल पड़े बहुत दूर पहाड़ों के पीछे हैला और डंग ओफ, क्यूरियस और सिली को एक बहुत बड़े पिंजरे में बंद करकर खड़े हुए थे तुम्हें स्नोव वाइट की मदद करने के लिए सजा मिलेगी, मैं उस जादूई जंगल में तुम लोगों को तभा कर दूँगी हैला वापिस जाने लगी अपने जादूई शीशे के पास काले शीशे काले शीशे स्नोव वाइट और उसके दोस्तों को ढूंडो और उनके सुनहेरे दिन को बदलके एक काली रात में तब्दील कर दो स्नोव वाइट और बू ने उस तोते का पीछा कर रहे थे लेकिन तभी अचानक से बारिश भी शुरू हो गई वो फिर भी चलते रहे ताके वो अपने दोस्तों को ढूंड सके वो पूरी रात पहाडों के उपर चड़ते रहे वो तोता भी पूरी रात उनकी मदद करता रहा ताके वो बोनी बच सकी पहाडों के उपर बथर दिल हैला ने देखा के स्नोव वाइड और बाकी बुने आ रहे हैं वो जानती थी के वो बारिशों की वज़़स से ठक चुके हैं मुझे पता था वो लोग आएंगे डंक ओफ क्या सब तयार है हाँ मेरी चैजादी सब तयार है स्नोव वाइड और बोनी बहुत ठक चुके थे लेकिन वो फिर भी चड़ते रहे जैसे ही वो उपर पहुंचे उन्होंने देखा महल के अंदर जाने का रास्ता और एक पिंजरा जिसके अंदर क्यूरियस और सिली फसे हुए थे हम तुम्हें बचा लेंगे स्नोव वाइड देखो एक शिशे है वहाँ ये एक और शिशे यहां कैसे आ गया स्नोव वाइड हलके हलके उस गुफा में जा पहुंची बाहर डंक और उन दोनों पर नजरे रखा हुआ था और दूसरी तरफ तीनो बोनों ने एक बहुत अच्छा प्लैन बनाया एंग्री डंक औफ के उपड़ चड़ गया और उसके बाद उसने उसके मूँ पर एक कपड़ा ढग दिया प्रे जॉली ने पिंजरे को नीचे किया और वो पिंजरे इतनी तेज नीचे आया कि डंक औफ के सर पर जाके लगा और ये बहुत अच्छी बात थी क्योंकि पिंजरे के दर्वाजे पर ताला लगा हुआ था चाबियां डंक औफ के पास हैं वहाँ पर देखो उसे पकड़ो अरे दर्वाजे खुलो जॉली ने वो चाबिय उठाई जो डंक औफ की गड़न में थी और जल्दी से पिंजरा खोल दिया सिली और क्यूरियस बच गए लेकिन गुफा के अंदर स्नोव वाइट पत्थर दिल चुडैल हैला से मुकाबला कर रही थी हैला तुम बुरा करने से खुबसूरत नहीं बन सकती हो अगर तुम्हें खुबसूरत होना है तो तुम्हें अपना दिल बदलना होगा और तुम्हें लगों को नुकसान पहुचाना बन करना होगा लेकिन पत्थर दिल चुडैल ने स्नोव वाइट की बाद नहीं मानी और उसने एक जादू करना शुरू किया जिसने उसके हातों को पूरी तरह से बदल दिया लेकिन हेला के पीछे बाकी बोने आ गए ताके हूँ स्नोव वाइट को बचा सके हेला स्नोव वाइट की करीब आती गई ताके वो उस जादू शीशे में जा गिरे इस शीशे के अंदर चली जाओ स्नो वाइट और फिर तुम हमेशा के लिए गायब हो जाओगी इस काले घने जंगल में सुस्ट बोना चुड़ैल हेला के सामने आने लगा और बाकी बोनो ने उसको पीछे से धक्का दिया स्नो वाइट को शीशे में डालने के बचाए वो फुच शीशे में चली गई हैला की चीफ ने डंक ओफ को जगा दिया वो जल्दी से अंदर भागा और देखा कि स्नो वाइट बाहर खड़ी है मेरी शेहजादी मैं आ गया हूँ मेरी दुनिया की सबसे खुबसूरे शेहजादी वो दोनों फस चुके थे वो ने स्नो वाइट की तरफ भागे और उसे गले लगा लिया बहुत शुक्रिया तुमारा तुमने हमारी जान बचाई अब हमें इससे चुटकार अपाना है स्नो वाइट और बूनों ने उस सीशे को नज़ी के अंदर फेक दिया चलो अब घर चले और आखिर में क्यूरियस और सिली बहुत खुश थे घर वापिस आकर स्नो वाइट के साथ में उन्होंने बहुत लजीज खाना खाया और मज़े किये